हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल Reet Designs में। तो आज हम बनाएंगे स्लीव का बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन। तो चलिए हम शुरू करते हैं। स्लीव को मैंने पहले से ही कट करके रखा हुआ है। ये एल्बो तक है स्लीव, इसका हम डिज़ाइन बनाने जा रहे हैं। ये बिल्कुल लेटेस्ट डिज़ाइन है, तो आप ये मेरी वीडियो एंड तक देखें। तो ऐसे हमने स्लीव को कट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, हमें जो इसका डिज़ाइन बनाना है वो बुकरम के साथ हम बनाएंगे। ये बहुत ही सॉफ्ट बुकरम है। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ ये मैंने कितनी चौड़ी और कितनी लंबी ली है। तो आप चाहो तो ये वाला जो डिज़ाइन है आप पेस्टिंग के साथ भी रेडी कर सकते हो, लेकिन मैं बुकरम के साथ रेडी कर रही हूँ। तो ये मैंने लगभग स्लीव के बराबर ही लंबी ली है। ये देखिए, ऊपर से सिर्फ मैंने आधा इंच छोड़ी है। तो अब हम इस पे अपने डिज़ाइन की कटिंग करेंगे। तो चौड़ाई में ये लगभग पाँच इंच है। अब हम इसको ऐसे डबल फोल्ड कर देंगे इस तरीके से। तो ऐसे हमने बुकरम को डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब हमें इस पे कट ड्रॉ करना है अपना। तो कट हम ऊपर से आधा इंच छोड़ेंगे, ऊपर से आधा इंच छोड़ेंगे। ये देखिए मैंने आधा इंच छोड़ दिया। और नीचे से हम लगभग, जैसे नीचे दस इंच आ रहा है ना, डेढ़ इंच हम नीचे से छोड़ देंगे। डेढ़ इंच नीचे से और आधा इंच ऊपर से, ऐसे छोड़ देना है। और यहाँ पे कट की चौड़ाई ले लेते हैं बीच में, बिल्कुल सेंटर में। तो ये जैसे टोटल साढ़े आठ है ना, तो हमने सवा चार पे ये सेंटर वाला मार्क कर लेना है इसका। और अब हमें यहाँ पे कट ड्रॉ करना है। तो सेंटर से हमें इसकी चौड़ाई लेनी है मेन। तो यहाँ से हम लगभग एक इंच ऐसे मार्क करेंगे सेंटर से। सिर्फ हमें जो कट की चौड़ाई है वो एक इंच ही रखनी है सेंटर से। अब हम यहाँ से अपना धीरे धीरे कट ड्रॉ करेंगे ऊपर से। तो ऐसे इसको मार्क कर लिया है। अब हम बाहर वाली बुकरम को भी मार्क करेंगे, उसके बाद हम इसको कट करेंगे। तो बाहर से आप जितनी चौड़ी बुकरम रखना चाहो उतनी रख सकते हो। मैं यहाँ पे एक पौने इंच का ले रही हूँ इस तरीके से। पहले इसको बाहर से ही कट करेंगे हम, लेकिन ये कट हमें ऐसे नहीं स्टिच करना, यहाँ से हम इसको सीधा कट कर देंगे नीचे से ऐसे। तो ये जो बुकरम है ना, ये ऐसे आ जाएगी। अब हम इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेते हैं। तो ऐसे एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर मैंने बुकरम वाले पैटर्न को रख लिया है। अब हम इसको ये पेस्टिंग के साथ इस कपड़े के ऊपर पेस्ट कर देंगे अच्छे से। तो ऐसे मैंने इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है। अब हम इसको यहाँ से साइड से इस तरीके से फोल्ड कर देंगे प्रेस के साथ। कपड़े को बिल्कुल बुकरम के साथ साथ आप फोल्ड कर दीजिए। तो अगर आप ये बुकरम नहीं लगाना चाहते तो आप इसको पेस्टिंग के साथ भी पलट सकते हो, लेकिन आपको पेस्टिंग को भी बुकरम के स्टाइल में ही कट करना पड़ेगा। तो ये देखिए हमने इसको साइडों से फोल्ड भी कर लिया है। अब हम इसको अपनी स्लीव पे स्टिच करते हैं।
तो स्लीव को ऐसे सीधा रखेंगे और इसको ऐसे इसके ऊपर उल्टा करके रखेंगे। नीचे से हमने बिल्कुल बराबर रखना है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक रफ स्टिच सेंटर में, उसके बाद बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे सिलाई। तो ऐसे ये सिलाई हमारी बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे लग गई है। अब हमने बीच वाले फैब्रिक को कट करना है। तो यहाँ से हम ये दोनों सिलाइयों के बीच वाला फैब्रिक कट करेंगे। आप ये ध्यान में रखें आपकी कोई भी सिलाई ना कटे। तो बीच वाला फैब्रिक कट गया है। अब हम यहाँ पे छोटे छोटे कट लगा लेते हैं। तो ऐसे कट्स भी हमारे लग चुके हैं। अब हम इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। तो पलट के ये ऐसे आ जाएगा। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे किनारे की सिलाई लगानी है। तो इसको ऐसे कर लेते हैं और बिल्कुल इसको खींचते हुए यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे किनारे की सिलाई भी लग चुकी है। अब हमने नीचे से क्या करना है, इसको ऐसे ऊपर की तरफ चढ़ा के ऐसे लगभग एक इंच मैंने चढ़ा दिया है। ऐसे आप ये ध्यान में रखें चढ़ाते हुए आपका कोई झोल नहीं आना चाहिए स्लीव पे। और यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा दें आप। तो ये देखिए यहाँ पे हमने किनारे की सिलाई भी लगा ली है और ये देखिए कितना ब्यूटीफुल डिजाइन हमारा ऐसे स्लीव का रेडी हो गया है। तो ये देखिए ये पीछे से भी कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है इसमें। और यहाँ पे आप, आप तुरपाई करवा सकते हैं। तो अब हम इसको फोल्ड कर देंगे नीचे से इस तरीके से, इसको डबल फोल्ड करके यहाँ पे आप रफ स्टिच कर दीजिए तुरपाई के लिए। तो रेडी होने के बाद हमारी ये स्लीव ऐसे आ जाएगी। तो अब हम यहाँ पे एक बटन लगा देंगे और पहनने के बाद ये कुछ ऐसे आ जाएगी। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन और, और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.